रूस युक्रेन युद्ध की आग से दोनों देश जुलहस रहे हैं। नेटो देश रूस पर दबाव बनाने की कोशिश भी कर रहा है। वहीं जंगी मैदान के बीच तीखा जुबानी पलटवार भी जारी है। हमारे ठिकानों पर हमला करने का साफ मतलब विश्व युद्ध करना है। पतादे की डूडा ने बीते अप्रेल महीने में कहा था कि पोलेंड युक्रेन के सबसे मजबूर समर्थकों में से एक है। जैसे बेलारूस में रूस के न्यूकलियर हत्यारों की तैनाती है वैसे ही पोलेंड भी अपने यहां नेटो के परमानू हत्यारों को तैनात करने के लिए तैयार है। साल 2008 से 2012 तक रूस के राश्पती रहने वाले मेद्वेदेव उदार रूसी नीती रखने वाले शक्सियत माने जाते थे। हाला कि उन पर आरोप लगता रहता है कि युक्रेन पर रूसी हमले के बाद से वो सबसे बड़े कट्टर पन्तियों में शुमार हो गए हैं। जो कि लगातार सोशल मीडिया पर भड़काव पोस्ट कर रूस युक्रेन युद में रूस का पक्ष रखते आ रहे हैं। हम उन सभी को नश्ट कर देंगे। उन्होंने आगे कहा कि पश्चिमी देशों को युक्रेन को रूस के सैन्ने ठेकानों पर हमला करने के लिए अपने हत्यारों का इस्तेमाल करने की इजाज़त देनी चाहिए। गौर तलब है कि इस महीने की शुरुआत में रूसी राश्पती पुतिन ने युक्रेनी बॉर्डर से लगे इलाके में परमानू हत्यारों के स्तेमाल का अभ्यास करने का आदेश देकर युक्रेन समेथ तमाम पश्चिमी देशों में हल्चल बढ़ा दी थी। इसको लेकर रूसी रक्षम अंत्राले ने खुलासा किया था कि ये अभ्यास पश्चिम से बढ़ती भड़का और बयानबाजी के बाद अमेरिका और उसके सहयोग्यों के लिए एक्चेतावनी के रूप में था। बता दे कि ये पहला मौका नहीं है इससे पहले भी अमेरिका और उसके सहयोगी देश रूस पर पारमाणू हमला करने का आरोप लगाते रहे हैं। हाल में राजपती पुतिन ने जोर दे कर कहा था कि युक्रेन संगर्श में किसी भी समय रूस ने ऐसे हथियारों का उप्योग करने पार विचार नहीं किया है।